हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे। चलिए आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक आपके बीच लेकर आए हैं, नोज ब्लीडिंग यानी नाक से खून आना, नाक से ब्लड आना। नोज ब्लीडिंग जिसको मेडिकल भाषा में एपिस्टेक्सिस बोलते हैं। आखिर ये गर्मी के दिन में नाक से खून क्यों आती है, कैसे इससे बचें, क्या इसकी मैनेजमेंट लें, चलिए हम जानते हैं होने का कारण क्या हो सकती है एपिस्टेक्सिस का यानी नाक से खून आने का। इसका बहुत सारा कारण हो सकता है। अभी गर्मी के दिन में सूखी हवा चल रही है, नाक के अंदर का सेप्टम सूखा पड़ जाता है तो उस वजह से नाक से खून आने की संभावना रहती है। दूसरा कह सकते हैं नाक में आपको कोई भी तरह का नेजल पॉलिप है, साइनसाइटिस का पेशेंट है, उनको होने की चांसेस रहते हैं। नाक में किसी भी तरह की चोट लग गई है उस वजह से होने के चांसेस रहती है। फेशियल ट्रॉमा हो गई है उस वजह से होने की चांसेस रहती है। आपको नाक के जो बीच में दीवार होती है वो टेढ़ा पड़ जाती है उस वजह से हो सकती है। या कह सकते हैं दूसरा कारण आपको हाई एल्टीट्यूड मतलब बहुत ज़्यादा ऊंचाई पे जाने पे भी नाक से खून आने की संभावना रहती है। और देखा गया है कुछ ऐसी मेडिकेशन जो आप ले रहे हैं ब्लड को पतला करने के लिए, यानी थिनिंग ऑफ ब्लड जो करते हैं, पतला करने के लिए दवाई लेते हैं, उस वजह से आपको ये चांसेस रहती है। और मेडिकल भाषा में इसका देखा गया है शोध करके, जिस पेशेंट का यदि अचानक बीपी बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है, बहुत ज़्यादा ब्लड प्रेशर राइज कर जाती है, उस वजह से नाक से खून आने की संभावना रहती है। और देखा गया है क्या कि आपका ब्लड सर्कुलेशन मतलब आपको कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम, हार्ट में कोई भी तरह की बीमारी है हार्ट की, उस वजह से नाक में आने की संभावना रहती है। या फिर कह सकते हैं आपको वैस्कुलर सिस्टम जो कहीं न कहीं बाधा पड़ जाती है, ऑब्स्ट्रक्शन आ जाती है, उस वजह से नाक में ब्लड आने की संभावना रहती है। अब चलिए हम बात करेंगे कि इससे बचने के लिए हम क्या उपाय करें, कैसे इससे करें अभी के मौसम में कि नाक से खून नहीं आए, नाक से जो ब्लीडिंग हो रही थी वो रुक जाए, होने से बचें। होने के लिए हम क्या करेंगे, जैसे ठंड मौसम यदि सूखा पड़ रही है नाक, तो उसमें नेजल स्प्रे का यूज करेंगे, है ना, मस्टर्ड ऑयल का यूज करेंगे, आपको मास्क का इस्तेमाल करेंगे, फुल कपड़े पहन के रहेंगे, पानी डिहाइड्रेट नहीं होने देंगे, प्रॉपर रूप से शरीर में पानी लेते रहेंगे। बीपी यदि बराबर राइज रहती है तो उसको आप कंट्रोल करके रखेंगे। ये कुछ कंडीशन देखने को मिलता है, ये से आप मेंटेन कर सकते हैं, नाक में खून आने, ब्लीडिंग होने से बचा सकते हैं। अब हम बात करेंगे इसके बाद कि कौन ऐसी बेस्ट दवा है, कौन सी दवा है जो आपको नाक में ब्लीडिंग हो गई है तो उसको रोकेगी और होने के बाद हो रही है बार बार तो उसको बचाने का काम करेगा। तो इसी तरह का नए वीडियो देखने के लिए यदि आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बगल में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, ताकि इसी तरह का हर तरह की जानकारी हम आपके लिए लेकर आते हैं, हर तरह की जानकारी आप तक पहुंच सके।
अब चलिए हम आगे बात करेंगे ऐसी कौन सी दवा है जो आपको नोज ब्लीडिंग को रोकेगा यानी एपिस्टेक्सिस को ठीक करने के लिए। इसके लिए बहुत ही कारगर दवाई है ब्रायोनिया एल्बा। ब्रायोनिया एल्बा का 30 पावर दो दो बूंद करके 3 बार। जब कंडीशन आए पेशेंट का नाक सूखा पड़ गया है, थोड़ा सा भी हिलने डुलने से उसका नाक से खून आ जाती है, थोड़ी सी भी मोमेंट बर्दाश्त नहीं करती है, आराम से रहना पसंद करती है, तब ब्रायोनिया अल्बा देंगे। और दूसरी एक दवाई देंगे जिसका नाम है Ammon carb, यानी Ammon carb का 30 पावर दो दो बूंद करके 3 बार देना है। जब कंडीशन पेशेंट का आए कि रगड़ पड़ने से, यानी खास करके जब फेस वॉश करेंगे, मतलब मुंह को धुलने के टाइम में नाक से ब्लड आ जाए, नाक में खिंचाव पड़ जाए, तो उस कंडीशन के लिए आप Ammon carb का 30 पावर दीजिएगा। ये किसी भी तरह की एलर्जी, दर्द और ब्लडिंग को तो रोकेगा ही, और जो बार-बार हो रही है उसके मात्रा को शॉर्टेज करेगी। चलिए इसी तरह के नए वीडियो देखने के लिए मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।